जब भी महिला प्रेग्नेंट होती हैं उनके बॉडी में ये तमाम तरह के चेंजेस ज़रूर आते हैं और सभी महिलाओं की मेंस्ट्रुएशन साइकिल भी अलग अलग होती है। कुछ महिलाओं की मेंस्ट्रुएशन साइकिल बिल्कुल नॉर्मल यानी कि 28 दिन के आसपास, 28 दिन, 29 दिन, 30 दिन के आसपास चलते हैं और कुछ महिलाएं जिनको लॉन्ग पीरियड साइकिल होते हैं जैसे कि 35 दिन, 40 दिन, उसी हिसाब से उनके जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल जैसे जैसे चेंज होती है उसी हिसाब से उनका इम्प्लांटेशन भी चेंज होता है और उसके बाद जो आने वाले जो सिम्टम होते हैं उसी हिसाब से तय होते हैं, क्योंकि जब आपका इम्प्लांटेशन अगर सक्सेसफुली हो जाता है तभी जाके आपकी बॉडी में बहुत सारे फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं और इन चेंजेस की वजह से आपको ये सारे सिम्टम दिखाई देते हैं। आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है क्योंकि मेरे चैनल पे बहुत सारी महिलाएं हैं जो कि pregnancy का इंतज़ार कर रही हैं। उनको हर एक महीने एक इंतज़ार होता है, काफ़ी ज़्यादा आशाएं लगी होती हैं, लेकिन अगर वो पीरियड्स आ जाता है तो काफ़ी ज़्यादा उनको परेशानी होती है और उनका वो सपना टूट जाता है। तो मैं आपको यही बोलूँगी कि कब आपको उम्मीद लगाने की ज़रूरत है और कब उम्मीद लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहली चीज़ कि आपको बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगानी है, चाहे वो आपकी लाइफ हो, चाहे वो आपकी pregnancy हो, आपके आसपास के लोग हों, किसी से भी बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगानी है। अगर आप pregnancy चाह रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप ईगर हैं, अच्छी बात है, ये ईगरनेस आपको मन में रखनी है क्योंकि आपको पता नहीं चलेगा कि ये ईगरनेस आपको कब स्ट्रेस में आपका चेंज हो गया और स्ट्रेस की वजह से कितने ज़्यादा हार्मोनल बदलाव होते हैं। जब ये बदलाव होते हैं तो आपकी बॉडी में सही टाइम पे जो ओव्यूलेशन होना चाहिए वो नहीं होगा, सही टाइम पे आपका फर्टिलाइजेशन नहीं होगा और सही टाइम पे इम्प्लांटेशन भी नहीं होगा। और जब तक अगर इम्प्लांटेशन नहीं हो जाती है आपकी बॉडी में ये फिजियोलॉजिकल चेंजेस दिखाई ही नहीं देंगे जो कि pregnancy के होते हैं। आप pregnancy के लक्षण जो कि यहाँ पर मैं एक बताने वाली हूँ, ये बहुत ज़्यादा शॉर्ट शॉर्ट काम करता है। अराउंड 90 टू 95% महिलाओं को ये फीलिंग ज़रूर आती है, लेकिन उसके साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ें अकॉम्पनीड होती हैं। अगर वो सारी चीज़ें भी आपको दिखाई दे रही हैं तो pregnancy 100% आपकी कंफर्म हो चुकी है। सबसे पहली चीज़ कि अगर आपकी 28 से 30 दिन की पीरियड साइकिल है तो आपका नॉर्मली इम्प्लांटेशन आपका 20 दिन के बाद से ही कभी भी हो सकता है। लेकिन अगर आपकी 35 दिन पे अगर आपकी साइकिल रिपीट करती है, जैसे कि महीना आपका स्टार्ट हुआ और अगला महीना आने के टाइम पे आपको ये 35 दिन का अंतर यहाँ पर समझ में आ रहा है, तो आपका इम्प्लांटेशन भी जनरली 25वें दिन के बाद से ही होगा। अगर आपका 25 दिन की पीरियड साइकिल ही है तो उस टाइम पे आपके 18वें तारीख के बाद से कभी भी इम्प्लांटेशन हो सकता है। लेकिन जनरल केसेस में अगर आपको 20वें दिन की बात की जाए तो वो इम्प्लांटेशन के लिए सबसे बेस्ट है, क्योंकि नॉर्मल केसेस में 28 से 29 दिन की जो पीरियड साइकिल होती है वो बायोलॉजिकली आपकी करेक्ट होती है। अगर आपका इस टाइम पे फॉल करता है यानी कि 20वें दिन के बाद से आप कभी भी इम्प्लांटेशन को एक्सपेक्ट कर सकती हैं, बशर्ते कि आपका ओवल्यूशन सही से हुआ है, आपका ओवल्यूशन होने के बाद आपने रिलेशनशिप बिल्कुल सही टाइम पे रखा है, रिलेशनशिप अगर आपने सही से रखा है और फर्टिलाइजेशन बिल्कुल सही टाइम पे हो गया है तो इम्प्लांटेशन की उम्मीद आप कर सकते हैं, क्योंकि इम्प्लांटेशन के बिना आपके बॉडी में चेंजेस आएंगे ही नहीं आएंगे।
रही बात कि अब क्या-क्या चेंजेस आएंगे, तो देखिए आपको कई बार आपको फील हुआ होगा कि ये पीएमएस के साथ भी कई ज़्यादा रिलेट करते हैं चीज़ें, क्योंकि जैसे ही आपका पीरियड्स आने वाला होता है तो आपके बॉडी में भी बहुत सारे बदलाव होते हैं और आपको ये लगेंगे कि पीरियड्स जैसे थोड़े से आपका जब भी Period आता है उसके एक से दो दिन पहले भी आपको पीएमएस के लक्षण होते हैं और ये पीएमएस के लक्षण ऐसे होते हैं जो कि आपकी pregnancy के लक्षणों से कोरिलेट करते हैं। लेकिन आपको ये समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि जब भी अगर आपकी pregnancy रुकेगी तो बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल डिफरेंट होंगी और उन डिफरेंस में सबसे बड़ा डिफरेंस ये होता है कि महिलाओं को ब्लोटिंग जैसी समस्या होती है। अब ये ब्लोटिंग आपका कई बार अनहेल्दी फूड की वजह से हो सकता है। अगर नॉर्मल केसेस की बात की जाए, अगर आपको pregnancy नहीं है तो नॉर्मल केसेस में जंक फूड अगर आपका बहुत ज़्यादा चलता है, कोई ऐसी चीज़ें जिसका पचन अच्छी तरह से नहीं हुआ और आपकी ब्लोटिंग की समस्या बन जाएगी। आपको अगले दिन आपका बॉडी बिल्कुल स्वेल हो जाएगा, बिल्कुल आप ब्लोटेड फील करोगे, मोटू मोटू सा फील करोगे। लेकिन आपको ये समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि pregnancy के लक्षणों में और पीएमएस के लक्षण में बेसिक सा डिफरेंस ये होता है कि पीएमएस के जो लक्षण होते हैं वो आपको कुछ दिन के बाद से वैनिश हो जाते हैं। यानी कि जैसे ही Period आपका स्टार्ट हुआ, आपको कुछ तकलीफें जैसे कि ब्रेस्ट में टेंडरनेस आना, आपके मूड स्विंग्स होना, आपके सर में तेज़ दर्द होना, आपको थोड़ा सा भारीपन भी लगना, पेट में भी पूरे दर्द होना, क्रैम्पिंग होना, अगर ये सारी चीज़ें आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है Period स्टार्ट होने के बाद ही, इसका मतलब कि Period तो हो गया है, उसको आप इम्प्लांटेशन बिल्कुल मत समझिएगा। लेकिन ये सारी चीज़ों के साथ ही साथ आपको नोजिया वॉमिटिंग भी फील हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा जी घबराना भी फील हो रहा है, आपको फटीग भी लग रही है, आपको भूख बहुत तेज़ी से लग रही है, या फिर आपका भूख बिल्कुल कम हो गया है, किसी पर्टिकुलर चीज़ को खाने की बहुत ज़्यादा इच्छाएं कर रही हैं, आपको फीवरिश फीलिंग होती है, आपको बीमार जैसा, लेथार्जिक जैसा फील हो रहा है, तो ये सारे लक्षण आपके pregnancy के हैं। तो मैं आपको यही बोलूँगी कि अगर आपकी बॉडी में ब्लोटिंग हो रही है और वो ब्लोटिंग इनडाइजेशन की वजह से नहीं है, तो यकीन मानिए दोस्तों ये आपकी pregnancy का बहुत ही पहला प्रथम लक्षण है और इसको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जैसे ही आपकी बॉडी में, आपके बॉडी के अंदर जो यूट्रस होता है उसके अंदर अगर आपके बच्चे का चिपकना कंप्लीट हो जाता है, जो ब्लास्टोसिस्ट है वो अगर चिपकता है, तो आपकी बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा बढ़ती है। जब प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा तेज़ी से बढ़ती है तो आपका डाइजेशन आपरूपी स्लो हो जाता है। तो चाहे आपने बिल्कुल नॉर्मल ही खाना खाया ही क्यों ना हो, वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा ब्लोटेड आप फील हो सकती हैं। उसमें आपका पेट फूला फूला भी हो सकता है, कई बार टाइट भी फील हो सकता है, कई बार आपको डकारें भी आ सकती हैं, कई बार आपको फार्टिंग भी हो सकती है, कई बार आपको क्या होगा बहुत डिस्कम्फर्ट भी फील हो सकता है, या डकारे डकारों के साथ ही साथ जैसे लगेगा कि नहीं मैंने बहुत ज़्यादा खा लिया, इस तरह की अगर फीलिंग आती है, पेट बिल्कुल फूला हुआ सा है, तो इसे हम लोग ब्लोटिंग कहेंगे। और ये ब्लोटिंग अगर नॉर्मल आपका भोजन है, नॉर्मल भोजन के इनटेक में अगर ये चीज़ें हो रही हैं और अगर आपका Period का डेट बिल्कुल मिस हो गया है, तो ये आपकी pregnancy की निशानी है। तो इस pregnancy की निशानी को आपको समझना है और अपनी बॉडी में और भी चेंजेस को नोटिस करना है, जैसे कि सर में दर्द होना, मूड स्विंग्स होना, आपको बहुत ज़्यादा भूख लगना या बहुत ज़्यादा प्यास लगना या थकावट फील करना या चिड़चिड़ा फील करना, पेट में तेज़ दर्द होना। लेकिन तेज़ दर्द अगर आपका क्रैम्पिंग जैसा है और बहुत ही ज़्यादा तेज़ दर्द है तो ये आपके Period की निशानी होती है। लेकिन अगर पेट में हल्की हल्की सी आपको क्रैम्पिंग है, मरोड़ जैसा आपको फील हो रहा है, डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है, मुंह में मेटालिक टेस्ट आ रहा है, तो ये सारे जो लक्षण हैं वो आपके pregnancy के होते हैं। क्योंकि जैसे ही आपके जबान पे मेटालिक टेस्ट आएगी, आपकी बॉडी नोजिया वॉमिटिंग को भी फील करना स्टार्ट कर देगी और आपको कुछ कुछ देर पे आपको हल्की हल्की चीज़ें लेनी है, नहीं तो आपको वॉमिटिंग भी हो सकती है। और ये वॉमिटिंग और नोजिया वॉमिटिंग जो चीज़ें होती हैं आपकी pregnancy का भी एक बहुत बड़ा लक्षण होता है। तो इन सारे लक्षणों को आपको समझना है, देखना है, अपनी बॉडी में चेंजेस को एक्सेप्ट करना है, तब आप जाके अगर आपका Period मिस हो जाता है और पाँच दिन बीत जाते हैं, आप pregnancy test किट पे किट को यूज़ करिएगा और उसके बाद आप देखिएगा कि आपकी डबल लाइन आती है या नहीं आती है। अगर आती है तो अच्छी बात है, ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ फैलाने की ज़रूरत नहीं है, बस मेरे चैनल पे आप बता दीजिएगा। मुझे अच्छा लगता है कि आपकी सबकी प्रेगनेंसीज कंसीव हो रही है और मैं दिल से यही दुआ देती हूँ, हर बार जब भी सुबह सवेरे जगती हूँ बस मन में यही लगता है कि हाँ, जो भी इंसान जो pregnancy के लिए बहुत ज़्यादा ट्राई कर रहे हैं उनकी pregnancy जल्दी से जल्दी रुक जाए। बस इसी दुआ के साथ, इसी कामना के साथ कि आपकी pregnancy जल्दी रुकेगी और आप मुझे चैनल पे बताइएगा। अब इस वीडियो को एंड करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें। मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.